Welcome है आप सभी का। आज की इस वीडियो में बात करेंगे Crypto Market के बारे में। आज है सितंबर का फर्स्ट संडे और कैसा चल रहा है Crypto Market, क्या हाल चाल चल रहे हैं बिटकॉइन के, इथीरियम के, ऑल्ट कॉइन्स के, सभी कॉइन्स के बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी को very good morning. I hope आप सब अच्छे होंगे और संडे को एंजॉय करने का जो प्लान है वो आप बना रहे होंगे। लेकिन Crypto Market कैसा परफॉर्म कर रहा है, अगर आप देखेंगे यहाँ पे 975 बिलियन डॉलर और 1 ट्रिलियन डॉलर से नीचे नीचे जो है बने हुए हैं और 19,783 के जो लेवल्स हैं वो बिटकॉइन के चल रहे हैं। ठीक है, आज हो सकता है बिटकॉइन यहीं पे ट्रेड करता रहे और कल मंडे से जो है मूवमेंट हमको देखने को मिले बिटकॉइन के अंदर थोड़ी बहुत। ठीक है, लेकिन नेक्स्ट वीक जो है बहुत ज़रूरी है, ठीक है, Crypto Market के लिए, बिटकॉइन के लिए, और कहीं ना कहीं नेक्स्ट वीक में वॉलेटिलिटी भी देखने को हमको मिल सकती है। जैसे जैसे सीपीआई डेटा जो डेट है वो डेट नज़दीक आएगी, मार्केट उससे पहले या उस टाइम पे वॉलेटाइल होगा। और अभी जो है मार्केट के सेंटीमेंट अगर आप देखोगे बिटकॉइन 19,783 पे चल रहा है, 19,000 से 20,000 पे चलता है, लेकिन पिछले 24 घंटे से ये 20,000 पे गया ही नहीं है। 19,000 पे जब से आया तब से ये 19,600 से लेके अगर आप देखेंगे बिटकॉइन के तो 19,900, तो लेवल 19,000 पे स्टेबल है पिछले 24 घंटे से। ठीक है, वीकेंड्स पे ज़्यादा अच्छा वॉल्यूम मार्केट में आता नहीं है, यही रीज़न है कि थोड़ा मार्केट आपको जो है वीकेंड्स पे ऐसा दिखता है। ये चार्ट है 19,600 से लेके 19,900 तक जो है बिटकॉइन के प्राइस घूम रहे हैं लास्ट 24 आवर से। और अगर हम इथीरियम की बात कर लें, 1552 पे जो है इथीरियम के प्राइस चल रहे हैं। अगर आप देखेंगे 1500 के जो लेवल्स हैं वहीं पे स्टेबल है इथीरियम। और B N B coin 277 dollar पे। अगर मार्केट वॉलेटाइल होता है तो इथीरियम को हम काफ़ी ज़्यादा नीचे देख पाएंगे। बिटकॉइन खुद नीचे आएगा तो इथीरियम भी हम 1000 डॉलर के आसपास जो है रेंज में देख पाएंगे, उससे भी नीचे जा सकता है अगर अच्छा खासा वॉलेटाइल हुआ बिटकॉइन। फ्यूचर प्रेडिक्शंस मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर जैसा मार्केट के अंदर अभी बॉटम बाकी है, ten to twelve thousand dollar bitcoin जाता है, और ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ten to twelve thousand dollar जाएगा, लेकिन अगर जाता है तो बाकी कॉइन्स के प्राइस क्या हो सकते हैं। काफ़ी अच्छी एंट्रीज मिलने वाली हैं उस टाइम के। Binance कॉइन 200 डॉलर से नीचे के लेवल दिखा सकता है, तो काफ़ी अच्छी एंट्री रहेगी Binance कॉइन के अंदर भी। कार्डानो अभी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, वैसे हार्ड फॉर्क की डेट आ चुकी है, 7% उछल चुका है, 39 रुपीज़ पे इसका प्राइस आ चुका है, 0.49 डॉलर पे आ चुका है, 0.44 45 से 7% ऊपर जरूर गया है। लेकिन अगर मार्केट वॉलेटाइल हुआ और कार्डानो में भी हमको डाउनफॉल देखने को मिलेगी, तो कार्डानो भी हम 30 या 30 रुपये से नीचे जो है एक्सपेक्ट कर सकते हैं, प्राइस और आ सकते हैं। ठीक है, अगर वॉलेटाइल हुआ तो, तो सभी कॉइन्स आपको अच्छी रेंज में मिलेंगे। ठीक है, सोलाना भी काफ़ी अच्छी रेंज में मिलने वाली है, एक्सआरपी रिपल भी काफ़ी अच्छी रेंज में मिलेगा, पोलका डॉट, तो वेट करें मार्केट के अभी सेंटीमेंट का, ठीक है, जब तक सीपीआई डेटा नहीं आता उस टाइम पे जो भी अपडेट रहेगा हम आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल थोड़ा सा वेट करें। और मार्केट इस टाइम पे अगर आप देखें जो बिटकॉइन के लेवल हैं उसी हिसाब से मूव कर रहा है। और एक पॉलीगॉन मैटिक है जो कॉइन काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है, 0.88 डॉलर पे चल रहा है पॉलीगॉन मैटिक। और डाई 30 नंबर पे है। shiba inu की बात कर लें 1233 के साथ 40 नंबर पे चल रहा है। टीआरएक्स भी 15 नंबर पे है, ट्रॉन और एवलॉन्च की बात कर लें 16 नंबर पे। ये कुछ हाल हैं Crypto Market के। 19 पे यूनिस्वैप, 18 पे रैप बिटकॉइन, ठीक है। तो ये टॉप 20 कॉइन्स की लिस्ट है जिसके अंदर पॉलीगॉन मैटिक 15-16 से उठ के काफ़ी नीचे था, 17-18 तक भी था, लेकिन 12 पे ये सेकंड टाइम 12 पे आया है। इससे पता चलता है कि कॉइन के अंदर पोटेंशियल कितना है। सेकंड टाइम ये फिर से 12 की रैंक पे आया है, ठीक है। और shiba inu फिर से 14 पे आ चुका है, 12 पे चला गया था, काफ़ी अच्छी रैली आई 35% की, उसकी वजह से 10 बिलियन डॉलर की मार्केट कैप हो गई। लेकिन वही मार्केट वॉलेटाइल हुआ तो shiba inu फिर से वहीं पे आ गया जहाँ से गया था। 1800 तक के लेवल टच करके आया shiba inu, ठीक है। अभी 1233 थी पे आ गया और सत्रह लाख सेवेंटी फोर थाउजेंड लोगों ने ऐड कर लिया वॉच लिस्ट में। अभी 1.2% जो है shiba inu ग्रीन में चल रहा है। 1240 से लेके 1240 यही लेवल्स जो हैं, लो आप देखें 1214 का है और 1240 का हाई है। और सीरीज़ जो है shiba inu की 12 पे चल रही है, 11 पे नहीं आया है। लास्ट दो दिन से अगर हम देखें कंपैरिजन कर लें तो कल भी यही नंबर था। तो 12 के लेवल पे स्टेबल है shiba inu. अगर हम बात कर लें यहाँ पे ट्रेडिंग वॉल्यूम की तो ज़्यादा ट्रेडिंग वॉल्यूम इस टाइम पे नहीं हो रही है, मतलब ज़्यादा ट्रेडिंग नहीं है। और मार्केट कैप 6.7 बिलियन डॉलर की है। ये हाल है आज संडे को मार्केट के shiba inu के। तो शुरुआत करेंगे हम Indonesia से और Indonesian government to launch crypto bourse this year official says. तो Crypto Bourse जो है वहाँ पे आने वाला है, crypto bourse coming soon in Indonesia. The Indonesian government is set to launch a crypto bourse by end of this year. जो क्रिप्टो बाजार है, Crypto Market है, उसकी एंट्री जो है यहाँ पे होने वाली है। और एक बहुत बड़ी बात है कि इंडोनेशियन गवर्नमेंट Crypto Bourse जो है लाने की तैयारी यहाँ पे कर रही है। और we will make sure that every requirement, procedure and necessary steps have been taken, ठीक है। And the Indonesian government is planning to launch a crypto bourse by year end. और इसी साल के एंड तक जो है ये बोर्स आ जाएगा Indonesia के अंदर। तो एक खुश करने वाली अपडेट हम इसको कहेंगे, गुड न्यूज़ कहेंगे क्रिप्टो के लिए, Crypto Market के लिए, क्रिप्टो एडॉप्शन के लिए, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो 281 billion shib shifted by three mysterious wallets, here where these coin end up.
तो कुछ कॉइन्स हैं जो मिस्टीरियस वेल्स की तरफ से, वॉलेट्स की तरफ से यहाँ पे जो है शिफ्ट किए गए हैं। और कहाँ शिफ्ट हुए हैं? ओवर 280 बिलियन, बहुत बड़ा नंबर होता है, 280 billion Shiba Inu have been moved in 3 transaction by these unidentified whales. और whale sell 115 billion shib on Binance. तो पूरा मामला है क्या अगर आप देखें यहाँ पे, तो these wallet shift 281 billion shib और 3 transfers carrying 120 billion Shiba Inu, 83 billion Shiba Inu and 77 billion Shiba Inu were reported by aforementioned Twitter user. तो ये कुछ वॉलेट्स हैं और इनके ज़रिए ये तीन ट्रांजैक्शंस के अंदर जो है इतनी इतनी क्वांटिटी में shiba inu शिफ्ट किए गए हैं। और it can not be said about the wallets that received 83.3 million, 77.9 million. तो ये है पूरा मामला कि थोड़े से जो यहाँ पे shiba inu जो है 281 बिलियन के समथिंग यहाँ पे शिफ्ट किए गए हैं 3 मिस्टीरियस वेल्स की तरफ से, वॉलेट की तरफ से। और वॉलेट्स के अंदर मिस्टीरियस वेल्स इस तरह की एक्टिविटी करती रहती हैं, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट है STEPN को लेके। STEPN के दो कॉइन्स भी हैं मार्केट के अंदर, आपको पता होगा। एक जीएमटी है, ग्रीन मेटावर्स टोकन, एक जीएसटी है, ग्रीन सतोशी टोकन। अब यहाँ पे as STEPN turns 1, GMT has nothing better to do but celebrate with the beers. तो इस टाइम पे एक साल मार्केट के अंदर कंप्लीट कर लिया है STEPN ने, ठीक है। लेकिन अभी दोनों ही कॉइन्स बियर मार्केट के अंदर कोशिश कर रहे हैं ऊपर आने की, लेकिन नहीं हो पा रहा है। और STEPN just celebrated its first year in the crypto industry as of 2 September. Second September को यहाँ पे पूरा एक साल कंप्लीट हो गया STEPN को। और play to earn, move to earn project है ये। और जब STEPN का जीएमटी Binance पे लॉन्च हुआ था, बहुत अच्छे प्रॉफिट दिए उस कॉइन ने। 8-9 रुपए का कॉइन काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दिया जीएमटी ने। जिन लोगों को पता है जीएमटी के बारे में उनको पता होगा काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दिया है, लेकिन अभी अपने हाई लगा के बहुत नीचे आ चुका है, ठीक है। मार्केट क्रैश हुआ तो इस टाइम पे जीएमटी की परफॉर्मेंस भी नीचे चल रही है। तो ये कुछ सिचुएशन है और STEPN का 1 ईयर कंप्लीट हुआ है मार्केट के अंदर। नेक्स्ट अपडेट की बात कर लें तो dubai के लेके है, यूएई को लेके है और crypto seeks freedom in UAE, is it a regulatory rug pull. आज dubai को लेके कहीं ना कहीं जितनी भी क्रिप्टो कंपनीज हैं, जितने भी क्रिप्टो अगर आप देखेंगे यहाँ पे प्रोजेक्ट्स हैं, कहीं ना कहीं बहुत सारे इवेंट्स हैं, अब नेक्स्ट मंथ जो है क्रिप्टो एक्सपो भी होने वाला है। कहने का मतलब यही है, dubai एक तरह से हब बनता जा रहा है वेब 3.0 का, मेटावर्स का, cryptocurrency का। उन dubai ने अपनी खुद की मेटावर्स स्ट्रेटजी भी लॉन्च की है, अगले चार पाँच साल के अंदर क्या कुछ करने वाले हैं, कितनी जॉब्स प्रोवाइड करने वाले हैं। And major crypto companies are flocking to the UAE in hopes of tapping a potentially lucrative market, but a long road still lays before before them. कहने का मतलब यही है, कहीं ना कहीं एक हब, एक घर बनता जा रहा है क्रिप्टो कंपनीज का, और क्रिप्टो कंपनीज जो है यहाँ पे शिफ्ट हो रही हैं dubai के अंदर। और dubai कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों में आगे नि, निकल के दिख रहा है हमको, ठीक है। वहाँ पे जो है वर्चुअल डिजिटल एसेट्स जो उसको भी मान्यता मिल चुकी है, और a raft of exchanges hope to take advantage of United Arab Emirate digital asset ambitions. तो कहीं ना कहीं dubai एक तरह से पूरा फर्स्ट नंबर पे चाहता है कि हब बन जाए cryptocurrency का, वेब 3.0 का, मेटावर्स का। और कहीं ना कहीं जो कंट्रीज़ रेस में हैं उसमें कहीं ना कहीं यूएई का नाम सबसे ऊपर, और भी कंट्रीज़ हैं, मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन यूएई कहीं ना कहीं एक तरह से हब बनता हुआ दिख रहा है, और अगले एक दो साल के अंदर कहीं ना कहीं और ज़्यादा हब बन जाएगा, बड़ा हब बन जाएगा। तो बिल्कुल नेक्स्ट मंथ है dubai के अंदर, यहाँ पे फाइव टू सिक्स अक्टूबर को चलेगा क्रिप्टो एक्सपो, ठीक है। और कहीं ना कहीं हम अक्टूबर मंथ को लेके कहीं ना कहीं बुलिश हैं, क्योंकि जिस तरह के पिछले अक्टूबर मंथ गए हैं उसको अगर देखें तो मार्केट अच्छा परफॉर्म कर सकता है अक्टूबर मंथ में। अगर सितंबर ख़राब हुआ, जितना ज़्यादा सितंबर ख़राब होगा, ये चीज़ मान के चलिए कि अक्टूबर भी कहीं ना कहीं अच्छा रिकवरी वाला होगा। मैं ये नहीं कह रहा कि बुल रन आ जाएगा, लेकिन हाँ, जितना अपॉर्चुनिटी सितंबर देगा डिप के अंदर बाय करने का, उतना ही अच्छा प्रॉफिट आपको अक्टूबर में भी मिल सकता है, ठीक है। तो बिल्कुल महफिल जो है सज रही है, dubai कहीं ना कहीं हब बन रहा है, लेकिन महफिल क्रिप्टो एक्सपो dubai के लिए भी जो है सज रही है dubai के अंदर। तो तैयार हो जाइए, एक महीने का टाइम जो है यहाँ पे पूरा पूरा रह चुका है। तो लास्ट एंड फाइनल अपडेट की बात कर लें तो गारी टोकन रिसेंटली बहुत नीचे आया था, अगर आपने देखा हो एक दो महीने पहले एकदम से प्राइस ड्रॉप हुआ इसका साठ सत्तर रुपये से सीधा सीधा सेवन एट रुपीज़ तक आ गया। लेकिन कॉइन की नई लिस्टिंग हुई है, चिंगारी जो शॉर्ट वीडियो प्लेटफॉर्म है उसका कॉइन है और नई लिस्टिंग इसकी हुई है, new token listing announcement. Coin Bazaar ने यहाँ पे लिस्ट किया है, coin Bazaar will list Gari token और गारी यूएसडीटी का जो पेयर है आईएनआर, आप आईएनआर से भी खरीद सकते हो, ठीक है। गारी और आईएनआर का पेयर, गारी और यूएसडीटी का पेयर यहाँ पे ऐड कर दिए कॉइन बाज़ार ने। तो 5 सितंबर से 5 सितंबर से आप इसको खरीद पाओगे। कॉइन बाज़ार के ऊपर एक नई लिस्टिंग होती हुई गारी नेटवर्क की, गारी टोकन की। यही कुछ cryptocurrency news एंड अपडेट्स थी। आई होप इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। आगे जो अपडेट रहेंगी आपको मिलती रहेंगी। टेलीग्राम Twitter पे ज्वाइन नहीं किया तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन ज़रूर कर लेना। किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट करने से पहले अपनी रिसर्च ज़रूर करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।